अच्छा सुनो सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना।
नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए एक बेहद फायदेमंद जानकारी लेकर आए हैं। दोस्तों, ज़्यादातर घरों में भोजन में दाल चावल का उपयोग होता है। यदि आप भोजन में दाल चावल का सेवन नहीं करते हो तो आज से ही दाल चावल का सेवन करना शुरू कर दो, क्योंकि दोस्तों आज हम आपको दाल चावल का महत्व बताने जा रहे हैं। दोस्तों, हर किसी को दाल चावल का महत्व जानना जरूरी है, तो चलिए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। दोस्तों, आपको ये तो पता होगा कि दाल चावल को भारतीय लोगों का मुख्य भोजन माना जाता है। ज़्यादातर पूरे भारत में दाल चावल अधिक से अधिक प्रमाण में खाया जाता है, क्योंकि चावल हमारे शरीर के लिए बेहद फायदेमंद होता है। दाल चावल का सेवन करने से वह सिर्फ स्वाद ही नहीं बल्कि साथ ही साथ सेहत के लिए भी फायदेमंद साबित हुआ है। ज़्यादातर जो लोग मांस का सेवन नहीं करते, वो शाकाहारी लोगों के लिए दाल चावल का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। दाल चावल के सेवन से शरीर को आवश्यक प्रोटीन ज़्यादा मात्रा में मिलता है। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए प्रोटीन बेहद जरूरी होता है, क्योंकि प्रोटीन हमारे शरीर की मांसपेशियों को मजबूत बनाता है और साथ ही साथ अच्छे स्वास्थ्य के लिए भी सहायक होता है। दोस्तों, आपको बता दें कि दाल चावल में फाइबर अधिक मात्रा में पाया जाता है। ज़्यादातर फाइबर होने के कारण दाल चावल किसी भी परेशानी के बिना आसानी से पच जाता है। इतना ही नहीं बल्कि दाल चावल को रोजाना खाने से पाचन तंत्र भी मजबूत बनता है और पाचनतंत्र भी शरीर के स्वास्थ्य के लिए एक अहम हिस्सा है। दोस्तों, दाल चावल में सिर्फ फाइबर और प्रोटीन ही नहीं बल्कि साथ ही साथ उसमें कोलेस्ट्रॉल और दूसरे कई अमीनो एसिड भी पाए जाते हैं, जो शरीर को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होता है। इसलिए दोस्तों, दाल चावल का सेवन रोजाना हर एक व्यक्ति को करना चाहिए। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।